अस्सलाम वालेकुम। आज हम computer साइंस के नेक्स्ट mcq स्टार्ट करते हैं। हमने Punjab text books के mcq स्टार्ट किए हुए सेवन्थ क्लास के। आप लोग इन mcq को अच्छे से तैयार कर लें। आज का जो हमारा टॉपिक है, इनमें हम शॉर्टकट कीज़ देखेंगे। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है आज का। आप लोग इन mcq को तो अच्छे से तैयार कर लें। वैसे हमने जो सिक्स क्लास के mcq किए हैं वो भी इम्पोर्टेंट थे, और अब सेवन्थ क्लास के भी तीन चार लेक्चर हो चुके हैं। आप लोग उनको पहले अच्छे से कर लें, फिर ये भी करते रहें, डेली बेसिस पे करते रहें। सिर्फ दस से पंद्रह मिनट की वीडियो होती है, आप लोग इनको अच्छे से कर लिया करें। आज का हमारा फर्स्ट mcq है, transfer the text from the clipboard to the documents is called. हमने डॉक्यूमेंट को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करना होता है, हम जस्ट क्या करते हैं, कॉपी करते हैं और पेस्ट कर देते हैं, वो क्या होता है, ट्रांसफ़र हो जाता है टेक्स्ट कोई भी हो। नेक्स्ट है repeat the document without retyping it. कोई भी डॉक्यूमेंट हमने रिपीट करना हो बट हमने रीटाइपिंग किए बगैर, तो हम उसके लिए हम क्या करते हैं, हम डॉक्यूमेंट को कॉपी करते हैं और पेस्ट करते जाते हैं, तो जो भी टेक्स्ट होता है या डॉक्यूमेंट होते हैं वो क्या हो जाते हैं, रिपीट हो जाते हैं विदाउट रीटाइपिंग किए बगैर। नेक्स्ट है short key for paste document. Document को पेस्ट करने के लिए हम कौन सी शॉर्टकट की यूज़ करते हैं, वो है कंट्रोल वी। नेक्स्ट है short key for cut document. Document को कट करने के लिए हम कौन सी शॉर्टकट की यूज़ करते हैं, कंट्रोल एक्स। नेक्स्ट है short key for a copy a document. Document को कॉपी करने के लिए हम कौन सी शॉर्टकट की यूज़ करते हैं, वो है कंट्रोल सी। नेक्स्ट है what feature is use to discard the last change. अब जो भी हमने लास्ट एक्शन परफॉर्म किया होता है उसको रिमूव करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, अंडू यूज़ करते हैं। अब नेक्स्ट पूछा गया कि short key for undo a text is, shortcut key कौन सी होती है अंडू अ टेक्स्ट करने के लिए, कंट्रोल जेड प्रेस करते हैं, वो चीज़ जो भी हमने लास्ट में राइट की होती है वो खुद ब खुद क्या हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। तो नेक्स्ट है what feature is use to reverse the undo action. अब हमने जो चीज़ ख़त्म की होती है हमने उसको वापस लेके आने के लिए हम क्या करते हैं, रेडू का बटन प्रेस करते हैं, वो चीज़ क्या आ जाती है, वापस आ जाती है। अब नेक्स्ट है short key for the redo action. अब इसके लिए शॉर्ट की कौन सी यूज़ होती है, रेडू के लिए हम कंट्रोल वाई प्रेस करते हैं और चीज़ क्या आ जाती है, वापस अपनी जगह पे आ जाती है जहाँ से हमने क्या की होती है, डिलीट की होती है। नेक्स्ट है date and time are exist in which tab. Date and time किस टैब में एग्जिस्ट करती है, वो होती है इंसर्ट टैब के अंदर क्या होती है, एग्जिस्ट करती है। नेक्स्ट है words count is existed in which group. Word count is exist in which group, ये कौन से ग्रुप में एग्जिस्ट करता है, वो प्रूफिंग टैब। प्रूफिंग टैब के अंदर क्या करता है, ये एग्जिस्ट करता है। नेक्स्ट है short key for the finding a text from document. Documents के अंदर से किसी भी टेक्स्ट को फाइंड करने के लिए हम कौन सी शॉर्टकट की यूज़ करते हैं, कंट्रोल एफ प्रेस करते हैं और चीज़ों को फाइंड कर लेते हैं। नेक्स्ट है short key for replace a text in a document. Document के अंदर किसी भी टेक्स्ट को रिप्लेस करने के लिए हम कौन सा यूज़ करते हैं बटन, शॉर्टकट की, वो कंट्रोल एच होता है और हम चीज़ों को उधर क्या कर देते हैं, रिप्लेस कर देते हैं। जैसे कि हम कोई भी टेक्स्ट इतना लंबी लाइन पर राइट कर रहे होते हैं और हमने टेक्स्ट बीच में प्लेस करना हो तो हम उधर जाके क्या कर देते हैं, पेस्ट कर देते हैं डॉक्यूमेंट टेक्स्ट को, उधर जाके वो क्या हो जाता है, पेस्ट हो जाता है। नेक्स्ट कौन सा नेक्स्ट एम सी क्यूज़ है, a use can a user can insert a symbol for which tab. ये जो यूज़र को नज़र आ रहा होता है वो उसको हम क्या कहते हैं, सिंबल टैब कह देते हैं, जिसके ज़रिए से हमें चीज़ें नज़र आ रही होती हैं। अभी देखें कि ये शॉर्टकट की थी और मोस्ट इम्पॉर्टेंट थी, आप लोग इनको अच्छे से एक बार तैयार कर लें। यही आप लोगों के मोस्ट हर एक एग्जाम्स में क्या हो रही होती हैं, रिपीट हो रही होती हैं और आप लोगों की बहुत ज़्यादा ये हेल्प भी करती हैं हर एक एग्ज़ाम्स के लिए। आप लोग बस एक बार इसको तवज्जो दे के याद कर लें, फोर से लेके एट तक की तो ऑल बुक्स, और उसके अलावा अगर आप लोगों के पास टाइम है वो तो नाइन टेंथ फर्स्ट और सेकेंड ईयर की इस्लामियत और पाक स्टडी, इनको तो आप लोग अच्छे से कर लें, क्योंकि अब जो जॉब्स आ रही हैं एजुकेटर्स की तो वो बहुत ही सालों के बाद आएंगे और इस पर बहुत ज़्यादा लोग क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे। तो इसलिए आप कोशिश यही करें कि आप लोग डेली बेसिस पे कोई ना कोई Punjab text books को अच्छे से रीड करते रहें, आप लोगों का चांस बन जाए और आप लोगों का पेपर क्या हो, पास हो जाए और इंटरव्यू के लिए आप लोगों को कॉल आ जाए। तो मेरी बेस्ट कोशिश यही है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा बुक्स को कवर कर लें जॉब्स आने से पहले पहले, ताकि आप लोगों की बहुत ज़्यादा क्या हो जाए, इससे हेल्प हो जाए।